हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप नोटिफिकेशन बार के कलर को चेंज कैसे कर सकते हो। यहाँ पे हमारा वाइट आ रहा है बैकग्राउंड में, आप देख सकते हो कि इतना खास नहीं लग रहा है, तो हम इसे चेंज करेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले ओपन करना है प्ले स्टोर। यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिलेगा, तो आपको बॉक्स में सर्च करना है वन शेड। इस वाले एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। हम इसको इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सबसे अच्छा और बिल्कुल भी ऐड वाला एप्लीकेशन नहीं है, इसमें ऐड ना के बराबर आती है। तो ये इंस्टॉल हो चुका है, आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके पास ये वाला पेज आएगा। यहाँ पे चार पांच ऑप्शन कहेगा अनेबल करने को, तो अनेबल कर दीजिए ताकि आप इसे सही तरीके से यूज़ कर सकें। तो हमने यहाँ पे सारे अनेबल कर दिए हैं। आपको don't show again पे टच करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको अभी से चेंजेस मिल जाएगी थोड़ी बहुत, पर अभी भी वाइट है। तो यहाँ पे आपको लेआउट मिलेगा, लेआउट पे टच करें। लेआउट पे टच करने के बाद यहाँ पे क्विक सेटिंग आइकन शेप, इस पे क्लिक करें। और यहाँ पे अगर आप कोई नॉर्मल शेप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे ये वाला शेप लेंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा शेप अलग आ रहा है। अब यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे तो इसे बैक करते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा कलर, कलर पे क्लिक करना है आपको। कलर पे क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा बैकग्राउंड टाइप। आप इस पर टच करोगे तो यहाँ पे आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। यहाँ पे हम लाइव ब्लर कर सकते हैं इसको, जैसे कि ऐसे करेंगे तो यहाँ पे पीछे की तरफ ब्लर हो गया है ये। और यहाँ पे आप बैकग्राउंड कलर पे क्लिक करोगे तो इसके कलर को चेंज कर पाओगे, जैसे कि हम कर देते हैं येलो एकदम, और अप्लाई पे क्लिक करते हैं और चेक करते हैं कि येलो हुआ कि नहीं। आप देख सकते हैं येलो हो गया है, आपको थोड़ा फ़र्क लग रहा होगा। इसके अलावा आप Notification Bar Color को भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि हम इसे कर देते हैं एकदम रेड, अप्लाई पे क्लिक करते हैं तो कोई भी चीज़ यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा वो रेड दिखाई देगा, बाकी पीछे का तरफ येलो दिखाई देगा। ऐसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।